अगर तुम इस टाइम के ऊपर ये पांच गलतियां करते हो तो तुम कितना भी पढ़ लो तुम अच्छा स्कोर नहीं कर पाओगे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट की यहां पर यही गलतियां होती है जो कि उनको अच्छा स्कोर नहीं करने देती। So hello everyone, welcome to our channel. अगर आपको ये वीडियो आपके एग्जाम से पहले मिल गई तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि इस वीडियो के बाद में आपके 10 से 15% मार्क्स फाइनल में इंप्रूव होने वाले हैं। क्योंकि आज हम लोग कुछ ऐसी पांच गलतियों के बारे में बात करने वाले हैं जो कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट करते हैं, जिस वजह से उनके Boards का जो एग्जाम होता है वो बर्बाद हो जाता है। मैं बर्बाद बहुत बड़ा वर्ड बोल रहा हूं क्योंकि आप सभी को पता है कि स्टडी करते टाइम है ना हमसे कुछ ना कुछ ऐसी गलती होती है जिस वजह से हमें ना बहुत कम मार्क्स स्कोर करते हैं। तो वो मिस्टेक्स के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फिर बिना टाइम वेस्ट के हम लोग सीधा चलते हैं। तो जो सबसे पहला पॉइंट है ना वो है यार माइंडसेट का। देखो यार बहुत सारे स्टूडेंट का इस टाइम के ऊपर जो माइंडसेट है ना बहुत ही ज्यादा नेगेटिव हो रखा है। उनका माइंडसेट ये हो रखा है कि भैया हमारे ना प्री Boards थे, प्री Boards में ना हम अच्छा नहीं कर पाए, हमारे हाफ ईयरली के अंदर अच्छा नहीं कर पाए, तो अब हम Boards के अंदर भी अच्छा नहीं कर पाएंगे। तो उनका माइंडसेट ये हो रहा है कि भैया अब मैं कर नहीं सकता यार। जब तक तुम्हारे माइंडसेट रहेगा तो तुम अचीव कैसे करोगे। तुम सबसे पहले तो अपने इस माइंडसेट को चेंज करो। तुम एक टॉपर वाला माइंडसेट रखो यार। हमेशा आप कभी भी किसी भी टॉपर, अपने क्लास के टॉपर से बात कर लेना, वो उसका माइंडसेट ही रहता है कि यार मैं क्लास टॉप करूंगा। क्या रहता है उसका माइंडसेट कि मैं क्लास टॉप करूंगा, जबकि एग्जाम हुए नहीं होते हैं। तो यही माइंडसेट होता है, जो भी लोग कुछ अच्छा करते हैं ना उनका माइंड के अंदर वो चीजें पहले हो जाती हैं। तो सबसे पहले अपने माइंड को सेट करो कि हाँ भाई यार मैं टॉपर हूं और मैं Boards के अंदर अच्छा स्कोर करूंगा। अब आप बोलोगे कि भैया अगर अच्छा नहीं आया तो मेरी बात मानो कि अगर तुमने आज जो टारगेट अपना लिया है वो ले रखा है कि मैं 95% स्कोर करूंगा, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा कि 95% नहीं आएंगे, इसकी जगह पर कितने आ जाएंगे, 90% आ जाएंगे, 85% आएंगे, लेकिन कुछ तो नंबर आएंगे, फेलियर थोड़ी होगा। तुम्हारा माइंडसेट जब तुम्हें ये, जब तुम उस चीज के बारे में बार बार बोलोगे ना तो तुम्हारा माइंड तुम्हें आइडिया देगा कि भाई तुझे ना इस तरीके से पढ़ना चाहिए, इस तरीके से नहीं, इस तरीके से ज्यादा मार्क्स आते हैं। तो सबसे पहले तो अपने इस माइंडसेट को चेंज करो, क्योंकि यार तुम एक वॉरियर हो, ठीक है, तुम एक वॉरियर हो और तुम्हें ना बहुत अच्छा कर सकते हो। तो अपने माइंडसेट को चेंज करो और बोलो कि यस I am topper. और हर एक जगह के ऊपर लिख दो, जैसा कि मैंने आपको टाइम टेबल वाली वीडियो में भी बताया था कि अपना जब भी कोई भी शेड्यूल बनाओ तो उसमें सबसे फर्स्ट जो लाइन होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, और कमेंट्स के अंदर भर दो, एक एक बार दो दो बार लिखो यार, दिन में लिखो कि हाँ भाई yes I will do it, yes I will score. सबसे पहली लाइन होनी चाहिए कि I will score, ठीक है। कितना स्कोर करना चाहते हो, 95%, इससे नीचे तो अपना टारगेट ही मत रखो। फिर देखेंगे यार क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा कि 95 नहीं आएंगे, वो तो हमने सोचा तो सही था, एटलीस्ट अगर आ जाएंगे तो सोचो उसके बारे में एक बार, एक उसकी पॉजिटिव साइड देखो कि अगर तुमने अभी माइंडसेट के अंदर कर लिया कि 95 आएंगे और मान लो कि आते हैं और वहीं पर तुम्हारा माइंडसेट यार 70% वाला, तो तुम अरे आ ही नहीं पाएंगे। तो इसीलिए अपने माइंडसेट को करो कि अगर आ गए तो, अगर कुछ चांसेस है ना तो उसको ग्रैब करने की कोशिश करो और अपने इस माइंडसेट के ऊपर ही ध्यान रखो।
डरो मत एग्जाम से, सिर्फ और सिर्फ ये Boards का एग्जाम है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बड़ा ही सिंपल सा पेपर होता है। आप लोगों को फालतू के अंदर डरा रहे हैं लोग, लेकिन इतना ज़्यादा टफ नहीं है। अपने माइंडसेट को करो कि हाँ भाई मैं भी एक टॉपर हूँ, मैं भी पढ़ सकता हूँ, क्योंकि उनके पास में कुछ अलग नहीं है मेरे से, मेरे जैसे ही इंसान है, उनके पास भी वही दिमाग है जो मेरे पास में है, बस मैं उसे थोड़ा सही ढंग से यूज़ में नहीं लेता। अगर उनको कुछ चीज़ें याद हो रही हैं, दो बारी के अंदर याद हो रही है, तो मुझे चार बार में होंगी, लेकिन मैं मेहनत तो करूँ, ठीक है। तो अपने माइंडसेट को ये रखो कि yes I will do it, क्यों नहीं करूंगा मैं। और कमेंट्स के अंदर लिख दिया करो भाई, लिख दिया करो, तुम्हारे लिए कमेंट सेक्शन व्यूज से ज्यादा तुम्हारे कमेंट्स होने चाहिए इसमें, ठीक है। और फिर इसके बाद में जो अगला पॉइंट है वो है रॉन्ग रिवीजन टेक्निक का। अब मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट यहाँ पर क्या करते हैं, दो तरीके के रिवीजन करते हैं। सबसे पहला होता है रीड वाला, कि क्या करेंगे, बुक खोली और फिर उसके बाद में उसको पढ़ने लग गए, पढ़ते जा रहे पढ़ते जा रहे पढ़ते जा रहे, तो कैसे आपको वो चीज़ याद रहेगी? वो चीज़ बिल्कुल भी याद नहीं रख पाओगे। एग्जाम के अंदर आपको उसे याद रखना है और उसी के साथ में आपको उसको लिखना भी है। तो क्या रीड करने से वो हो जाएगा? नहीं होगा। अगर आपको थोड़े टाइम के लिए याद रखना है तो आप उसे रीड करो, आपको एग्जाम तक उसे याद रखना है एक्टिवली, कि आप उसे एग्जाम के अंदर आंसर में लिख पाओ। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको उसका एक्टिव रिकॉल करना होगा, एक्टिव रिकॉल करना होगा। अब ये कैसे करेंगे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट अभी यही कर रहे हैं कि बस रीड कर लेते हैं, बस ऊपर ऊपर से पढ़ लेते हैं, ऐसा नहीं होता। एक्टिव रिकॉल में क्या होता है, आपको राइटिंग करके करना है। मतलब क्या हुआ भैया, मैं बताता हूँ आपको। जैसे कि आप अगर कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हो, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के लिए आज आपने नेशनलिज्म इन इंडिया पढ़ा, तो आप उसके अंदर जब पढ़ोगे, जैसे कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट आपने पढ़ा, तो सिंपल सा आप ना नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट के अंदर रफ में छोटे छोटे पॉइंट्स के अंदर लिख दो कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट में ये हुआ था, इस डेट को स्टार्ट हुआ था, इस डेट को एंड हुआ था। लिखने से क्या होगा कि आपके दिमाग के ऊपर थोड़ा प्रेशर बनेगा और वो आपको एग्जाम तक याद रखने में हेल्प करेगा। और ये बात ध्यान रखना कि आप ज़्यादा पढ़ते जा रहे हो ना तो पीछे वाला भूलना नहीं है, उसको भी साथ में रिकॉल करते हुए चलना है। क्योंकि अगर हम ये करते गए ना कि बस आगे का पढ़ते जा रहे तो भाई हम दो दिन बाद में उसी स्थिति के ऊपर आ जाएंगे जिस स्थिति पर हम पहले थे। तो इसीलिए अपना बार बार रिविजन करना है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप क्या चीज़ें भूल रहे हो, आप फॉर्मूला भूल रहे हो तो फॉर्मूला बार बार रिवाइज करो, अगर आप कोई भी डायग्राम भूल रहे हो उससे रिवाइज करो, क्वेश्चंस भूल रहे हो उससे रिवाइज करो, क्योंकि जब तक आप रिकॉल नहीं करोगे ना तो आपको एग्जाम के अंदर वो चीज़ें याद नहीं रहेंगी और बोलोगे कि यार मैं पढ़ के तो गया था लेकिन एग्जाम में जाकर के भूल गया, ठीक है। और फिर इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन पॉइंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है पेपर प्रेजेंटेशन का। अब पेपर प्रेजेंटेशन के लिए मैंने एक वीडियो तो बना रखी है, लेकिन इसके बारे में आपको शॉर्ट में बताता हूं कि आपको पेपर प्रेजेंटेशन है ना, बस यही एक डिफरेंस करता है एवरेज में और एक टॉपर के अंदर, बस यही डिफरेंस होता है। एक अगर एवरेज स्टूडेंट इस चीज़ को समझ लेता है ना तो उसको टॉपर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता, ठीक है। अगर उसको ये हैक मिल गया ना कि भाई पेपर के अंदर प्रेजेंट कैसे करना है, तो बड़ी ही आसानी से कर लेगा। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ये लास्ट ईयर के जो टॉपर हैं उनकी आंसर शीट है, ध्यान से देखना।
सबसे फर्स्ट आप लोग यहाँ पर देखोगे कि उसने क्या करा है, एक तो अंडरलाइन उसने करी है, जैसे कि इसने लिखा ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस, यहाँ पे इसने अंडरलाइन किया है और टीचर ने इसको ही यहाँ पे टिक करा हुआ है, ये टीचर का टिक है, ये मैंने नहीं किया है। फिर उसके बाद में आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स, तो टीचर ने क्या करा है, इसके ऊपर क्लिक किया और टीचर को पता लग गया कि भाई ये एक कीवर्ड है और इसने अगर एक कीवर्ड लिखा है तो इसका आंसर सही ही होगा। तो इसीलिए जब भी आप रीड करो ना तो कोशिश करो कि आप उसमें कीवर्ड्स को हाईलाइट करो एक, क्योंकि आपने यहाँ पर एग्जामिनर को क्या बोल रहे हो कि भाई ये वाला वर्ड देख लो, ये वाला वर्ड देख लो, और एग्जामिनर तीन चार टिक के अंदर आपको फुल मार्क्स दे देगा, क्योंकि एग्जामिनर के पास में टाइम नहीं होता है। तो इसीलिए आप कोशिश करो कि आप ना ऐसे कीवर्ड्स को हाईलाइट करना सीखो। अभी जब आप सैंपल पेपर दे रहे हो तो उसमें भी आप हाईलाइट्स करके लिखो, ठीक है। और फिर उसके बाद में जैसे कि एक और आप क्वेश्चन देख लो, अब इस क्वेश्चन के अंदर जो एग्जामिनर था उसने क्या देखा कि लिक्विड गैसेस फॉर्म्स, और फिर उसके बाद में उसने इन तीन चीज़ों को हाईलाइट कर दिया, तो टीचर को लगा कि ये तो एकदम से सही है। आप ये बोल रहे हो कि भाई टीचर ये ये चीज़ें देख लो और मेरे को फुल मार्क्स दे दो, और इसमें फुल मार्क्स दे भी देते हैं। तो बस यही आपको टेक्निक अपने अंदर याद रखनी है। और अगर कुछ गलती हो जाए, हम क्या करते हैं कि जैसे कि गलत हो गया ना तो ऐसे घचड़ पचड़ घचड़ पचड़ कर देंगे, ये नहीं करना। आपको क्या करना है, अगर कुछ गलती भी हो जाती है, अगर आप मान लो कि आपसे कुछ गलती भी हो जाती है तो आप उसको सिंपल सा ऐसे एक लाइन के अंदर काट दो, और ज़्यादा काटने की जरूरत नहीं, गलती होती है इंसान से लेकिन उसको एक्सेप्ट करके आगे चलो फिर, ठीक है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है हमारे पास में वो है तीन घंटे का गोल्डन रूल। इस टाइम के ऊपर तुम्हें हेल्प करेगा कि अगर तुम कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हो तो तुम छः छः सात सात घंटे के लेक्चर देखने के बजाय इस तीन घंटे के गोल्डन रूल को आपको फॉलो करना है। ये रूल क्या है? ये रूल सिंपल से हमें ये बोलता है कि आपको है ना तीन घंटे के अंदर एक चैप्टर को कंप्लीट करना है, लेकिन आप उसको दो पार्ट के अंदर स्प्लिट करोगे। एक तो रहेगा डेढ़ घंटा और दूसरा डेढ़ घंटा। फर्स्ट जो half hour, one and half hour रहेगा उसके अंदर आप स्टडी करोगे। इसमें आप कोई भी वन शॉट वीडियो देख सकते हो, बुक देख सकते हो, जिससे भी आप पढ़ना चाहते हो पहले आप उसे पढ़ो, उनसे पढ़ो, उसको कंज्यूम करने का टाइम टाइम है कि आप उसको सीख रहे हो। फिर उसके बाद में जब आपका ये 1.5 आवर खत्म हो जाए तो अगले डेढ़ घंटे के अंदर आपको सेल्फ स्टडी करके उसके क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है, क्योंकि एग्जाम के अंदर आपको ये नहीं पूछा जाएगा कि भाई तू कितना पढ़ के, ये पूछा जाएगा कि तेरे को इस टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं या नहीं आते। वो आएंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस से, तो आपको डेढ़ घंटा उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस को देना है और अपनी सेल्फ स्टडी को देना है। आप उस टाइम पर खुद से पढ़ोगे, किसी से और से नहीं पढ़ने वालों, किसी भी वीडियो वगैरह से आपको नहीं पढ़ना है। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है यार, सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस टाइम के ऊपर कि भाई सब कुछ नहीं पढ़ना यार। अब तुम क्या कर रहे हो कि मैं, मैं भाई अब इस टाइम के ऊपर ना पूरे साल भर का syllabus खत्म कर देता हूँ इन आठ दस दिनों के अंदर, ये नहीं होगा। ये बात तुम्हें भी एक्सेप्ट करनी होगी कि अब तुम्हारे पास में टाइम कम है तो सब कुछ नहीं पढ़ना है, पहले वो चीज़ें पढ़नी है जो कि हम लोग कर चुके हैं, क्योंकि अगर जो हम पढ़ चुके हैं वो छुट जाएगा।
तो भाई हमारे पढ़ने का कोई मीनिंग नहीं निकलेगा। और ये कोशिश मत करो कि मैं इस बुक से भी पढ़ लेता हूँ, उस बुक से भी पढ़ लेता हूँ, क्वेश्चन बैंक भी कर लेता हूँ, पी वाई क्यूज भी कर लेता हूँ, ये सब करने से नहीं होगा। आप मिनिमल रखो कि आपको N C E R T sufficient है, इसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं करना है। और आपको ज़्यादा ये डरो मत यार कि तुम्हें ना बस बुक देख करके डर रहे हो, एक तो इतना सारा मटेरियल देख के डर भी लगता है कि भाई इतना सारा कैसे होगा। तो इसीलिए सब कुछ नहीं पढ़ना, आपको सेलेक्टिव चीज़ें पढ़नी है। आप अपना एक लिस्ट बनाओ कि भाई मुझे ये चैप्टर पढ़ना है और ये वाला चैप्टर मेरे लिए टफ है तो मैं अभी इसे छोड़ देता हूँ, बाद में टाइम होगा तो मैं इसे कर लूंगा। सो बस यही कुछ गलतियां थी जो कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट अपने एग्जाम के अंदर करते हैं। और एक बात ध्यान रखना कि लास्ट का ये टाइम है, इस टाइम के ऊपर डरना नहीं है। आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर चुके हो, बस अपने आप के ऊपर विश्वास रखो कि हाँ भाई जब पेपर आएगा तो मैं बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन स्कोर करने वाला हूँ। और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। All the very best.